हेलो दोस्तों, LearnBasics में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं विश्व। तो कभी-कभी क्या होता है, जब हम ms word पे document प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो लास्ट में एक blank page रह जाता है, ठीक है, और कभी-कभी वो डिलीट नहीं होता, बहुत कोशिश करने पर भी डिलीट नहीं होता, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे तीन अलग-अलग तरीके जिनसे हम वो लास्ट का blank page डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे पहले एक वीडियो शुरू करूं, वन इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको मेरे चैनल पे हिंदी और इंग्लिश दोनों पे वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे लास्ट का जो blank page होता है उसको हम डिलीट करते हैं तीन अलग-अलग तरीकों से, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं सामने ms word का पेज ओपन है और यहाँ पर देखिए, पहले दो पेजेस पे कुछ मैटर है और जो लास्ट का पेज है वो ब्लैंक है, ठीक है। तो देखिए पहला मेथड क्या है, जैसे कर्सर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, इसको एकदम नीचे ले जाइए, मतलब जो लास्ट का पेज है उस, उससे जस्ट पहले के पेज में एकदम लास्ट में कर्सर मूव करिए और यहाँ पर डिलीट बटन प्रेस करिए, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं कर्सर यहाँ पर है, एकदम लास्ट में है। अब हम डिलीट जब बटन प्रेस करेंगे तो ये पेज आपका डिलीट हो जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, एक बार डिलीट बटन प्रेस करने पर नहीं होता तो तीन चार बार डिलीट बटन प्रेस करिए तो जो लास्ट का blank page है वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मान लीजिए इससे नहीं होता है, ठीक है, तो जो लास्ट का पेज है उसमें एकदम स्टार्टिंग में कर्सर रखिए और Backspace प्रेस करिए तो भी ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। ये था दूसरा मेथड। अब अगर इस पर भी नहीं होता तो फिर क्या करना होगा, वो कंट्रोल के साथ Backspace प्रेस करना होगा और आपका ये पेज जो है डिलीट हो जाएगा। देखिए मैं प्रेस करने जा रहा हूं, कंट्रोल प्लस Backspace, ये देखिए लास्ट का जो पेज है वो डिलीट हो गया। तो ये तीन अलग-अलग मेथड्स हैं जिनके थ्रू आप लास्ट का जो पेज बच जाता है उसको आप हटा सकते हैं ms word से। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then have a nice day, take care, bye bye.